lipgloss बनाने के लिए हमें सबसे पहले लेनी है वैसलीन। मैं यहाँ पे थोड़ी सी ले रही हूँ गाइज, आप चाहे तो थोड़ी ज़्यादा ले सकते हो। अगर आपको lipgloss 1 मंथ के लिए बनानी है तो आप 1 स्पून वैसलीन का ले सकते हो। अगर आपको 4 to 5 days के लिए बनानी है तो जितनी मैं ले रही हूँ उतनी ही काफ़ी है। नेक्स्ट हमें इसमें ऐड करना है कोकोनट ऑयल। इसकी हमें 3 to 4 drops लेनी है। उसके बाद हमें इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। नेक्स्ट हमें लिपस्टिक लेनी है। आप जोन से कलर की lipgloss चाहते हो आप उस कलर की लिपस्टिक यूज़ कर सकते हो। सो गाइज़ मैं ये पिंक कलर की लिपस्टिक ले रही हूँ, इसमें मैं थोड़ा सा इसे ऐड करूँगी। अगर आप ज़्यादा डार्क कलर चाहते हो lipgloss का तो आप इसे थोड़ा सा ज़्यादा ऐड कर सकते हो। अभी हमारी पिंक कलर की lipgloss या फिर आप lipbalm भी कह सकते हो बन चुकी है। गाइज़ आप इसे 1 to 2 month के लिए रूम टेम्परेचर या फिर फ्रिज में भी स्टोर करके रख सकते हो। सेकेंड lipgloss बनाने के लिए हमें लेना है हाफ स्पून कैस्टर ऑयल। फिर हम इसमें ऐड करेंगे एक विटामिन ई का कैप्सूल। फिर इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। नेक्स्ट मैं इसमें ये वेट एंड वाइल्ड का ब्लश ऐड करूँगी। ये वाला ब्लश मैं यूज़ नहीं करती इसलिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। आप चाहे तो इसके बदले कोई सा भी आई शेडो पैलेट में से कलर यूज़ कर सकते हो। तो अब मैं इसमें थोड़ा सा ब्लश ऐड कर लूँगी और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो अभी सेकंड lipgloss भी बन चुकी है। And guys as you can see कि कितना अच्छा कलर आया है इस lipgloss का। गाइज ये वाली lipgloss तो कॉलेज गर्ल्स भी यूज़ कर सकती हैं। नेक्स्ट lipgloss हमें बनानी नहीं है, ये ऑलरेडी बनी हुई है, बस हमें इसमें थोड़ा सा कलर ही ऐड करना है। ये ट्रिक स्पेशली टीनेजर गर्ल्स के लिए है जिनके पेरेंट्स लिपस्टिक लगाने के लिए अलाउड नहीं करते बट lipgloss या lipbalm के लिए मना भी नहीं करते। तो टीनेजर गर्ल्स का भी कभी कभार मन करता है लिपस्टिक लगाने का, बट वो अपने पेरेंट्स के डर से लिपस्टिक को यूज़ नहीं करते। सो don't worry girls, आप ये वाली ट्रिक को यूज़ करके 1 मिनट में अपनी ट्रांसपेरेंट lipgloss को अपनी चॉइस की कलर lipgloss बना सकते हो। तो इसके लिए हमें एक ट्रांसपेरेंट lipgloss लेनी है और उसमें हमें अपने चॉइस के कलर की लिपस्टिक या लिप क्रेयॉन ऐड करनी है। तो मैं यहाँ पे ये ब्राउन शेड का लिप क्रेयॉन ऐड कर रही हूँ, इसे मैं थोड़ा सा ऐड करूँगी इसमें और अच्छे से मिक्स कर लूँगी।
जो मैं नेक्स्ट lipgloss बना रही हूँ ये आप अपने नाइट स्किन केयर रूटीन में ऐड कर सकते हो। गाइज, इसके लिए आपको हाफ स्पून कोकोनट ऑयल लेना है, फिर उसमें विटामिन ई का 1 कैप्सूल ऐड करना है और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप इसे नाइट में अपने लिप्स पर अप्लाई करके सो जाएं, then morning में फेस वॉश कर ले अच्छे से। ये lipgloss आपके लिप्स को सॉफ्ट एंड पिंक बनाएगा। और गाइज़, अगर आपको नाइट lipgloss सिंपल या फिर ट्रांसपेरेंट अच्छी नहीं लगती तो आप इसी में थोड़ा सा शिमर आई शेडो ऐड कर सकते हैं, जैसे कि मैं कर रही हूँ। ये शिमर आई शेडो ऐड करने से कितना अच्छा lipgloss बन के रेडी हो चुका है। सो या I hope आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रही होगी और आपको ये वीडियो अच्छी भी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर ज़रूर करना और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना। तो मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.